हेलो नमस्ते everyone, my name is Nalini and welcome to my kitchen. आने वाले दिनों में बहुत सारे फेस्टिवल्स आने वाले हैं। मैं एक ग्लास दूध से किलो भर की rasmalai बनाऊंगी। instant rasmalai की रेसिपी इतनी इंटरेस्टिंग है ना कि आप इसे हर दिन बनाना पसंद करोगे। इस मिठाई की खास बात यह है, बहुत ही क्विक बनती है, बैलेंस्ड मिठास है, ज़्यादा मीठा भी नहीं है और इसके अंदर मैंने दिया है एक ट्विस्ट जो आपकी मिठाई को देगा एकदम अलग अंदाज़। शर्त लगा के कहती हूँ, अगर आपने एक बार ये मिठाई बनाई ना तो आप Nalini's Kitchen को दोबारा कमेंट करने सेक्शन में ज़रूर आओगे। तो आइए देखते हैं इसके लिए कौन-कौन सी सामग्री लगती है और आसानी से कैसे बनेगा। एक पैन में हमें एक ग्लास दूध लेना है, जैसा कि मैंने कहा एक ग्लास दूध से ही बनेगा। इसमें थोड़ी सी मलाई थी, मैं मलाई के साथ ही डाल रही हूँ, इससे एक्स्ट्रा रिचनेस आएगा। इसके बाद हमें डालना है इसके अंदर दो टेबल स्पून milk powder. अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप दो चम्मच कॉर्नफ्लोर को दूध में घोल करके डाल दीजिए। इसमें और अच्छे टेस्ट के लिए मैंने डाला है केसर। केसर से रंग भी बहुत अच्छा आएगा, जो येलो कलर होता है ना rasmalai में वो आएगा और साथ ही में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अगर आपके पास केसर नहीं है तो few drops of yellow food colour का इसमें डाल सकते हैं। लेकिन आप ये देख रहे होंगे कि केसर जैसे ही दूध के साथ बॉयल होने लगा उसमें पीला रंग अपने आप आने लगा। मिठाई बना रहे हैं तो थोड़ा चीनी डालेंगे। मैं यहाँ पे सिर्फ दो टेबल स्पून चीनी का डाल रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको चलाते हुए सिर्फ तीन से चार मिनट ही पकाना है। rasmalai का जो ये दूध होता है ना, इसको ज़्यादा गाढ़ा नहीं किया जाता है। मेरे पास केसर थोड़ा ही पड़ा हुआ था, इसलिए मैं थोड़ा सा a pinch of food colour डालूंगी। ये देखिए बिल्कुल थोड़ा सा, और इसको मिक्स कर दूंगी। मिक्स करते ही देखेंगे आप कि दूध का कलर कितना सुंदर हो गया है। हलवाई कमर्शियल यूज़ के लिए केसर कम डालते हैं और फूड कलर का ही इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल बाज़ार वाला टच देने के लिए मैं पिस्ता और बादाम की कतरन डाल रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स जो भी हो आपके पास घर में, उसको बारीक काट करके इसके अंदर डाल दीजिए, इससे उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब बाज़ार वाले इसके अंदर डालते हैं rasmalai एसेंस, तो ये मेरे पास घर में पड़ा हुआ है क्योंकि मैं इसे बेकिंग में इस्तेमाल करती हूँ। फ्यू ड्रॉप्स इसके अंदर डालें। अगर आपके पास rasmalai एसेंस नहीं है तो आप इलायची पाउडर, केवड़ा जल या रोज़ एसेंस भी डाल सकते हैं। इसको डालने के बाद ज़्यादा देर नहीं पकाना है, ये बन के रेडी हो गया है क्योंकि ठंडा होने के बाद और गाढ़ा होगा। अब आगे के लिए हमें क्या करना है, हमें चाहिए होंगे ब्रेड स्लाइसेस। तो ब्रेड स्लाइसेस को काटने के लिए अगर आपके पास इस तरह का कुकी कटर हो तो वो ले ले, नहीं तो घर में इस तरह का कोई ढक्कन हो ना तो वो ले ले, राउंडल ले। वैसे काटने को आप चकोर भी काट सकते हैं इस मिठाई को काटने के लिए, क्योंकि बाज़ार में तो मिलती है गोल गोल rasmalai. ये देखिए इस तरीके से प्रेस करके आप इसको राउंडल शेप में कर लें, बड़ी आसानी से निकल जाता है। और इसी तरीके से आप सारा काट लें।
एक ब्रेड में तकरीबन चार पीसेस निकलेंगे और जो ब्रेड ब्रेड के ये कॉर्नर्स है ना, इन्हें फेंके नहीं, इसे आप ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं और इन्हें स्टोर करके एक दो हफ्ते रख सकते हैं। तो अगर आपके पास नहीं है पनीर, छेना और बहुत सारा दूध, तो ये instant rasmalai आप बनाएं। यकीन मानिए कोई जान नहीं पाएगा कि इसको आपने ब्रेड से बनाया है। मैं इसके लिए शर्त लगा सकती हूँ। अब मैं दूसरा पीस कुकी कटर से काट के दिखाती हूँ, इससे थोड़ा सा बड़ा पीस कटेगा। और ये देखिए, तो ये आपके ऊपर है, आपको बड़े चाहिए तो बड़े-बड़े आकार में काट लीजिए, छोटे चाहिए तो छोटे-छोटे आकार में इसको काट लीजिए। और इसी तरीके से हमें सारे ब्रेड के गोल गोल टुकड़े कर लेने हैं। अब इसके बाद मैं अनदर एक ट्विस्ट दे रही हूँ। मैंने लिया है यहाँ पे सिर्फ 20 से 25 ग्राम खोया। हाथों से ना इस तरीके से मल मल के इसको थोड़ा सा स्मूथ बना लें और इसमें एक चम्मच डाल दें मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर नहीं है तो घर की मलाई डाल दें। थोड़े से मैं पिस्ता और बादाम की कतरन डाल रही हूँ और जो रबड़ी वाला भी दूध बनाया था ना, उसको आधा चम्मच डाल करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसमें चीनी मत मिलाइएगा, चीनी ऑलरेडी दूध में भी है और मिल्क पाउडर में भी है। बस इस तरह का थिक बैटर आपको बना लेना है। ये वीडियो आपको कहीं और देखने को नहीं मिलेगा। इस तरीके से बनाइएगा और अपना फीडबैक नीचे ज़रूर दीजिएगा। अच्छा नहीं भी लगा ना, फिर भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब क्या करना है, जो हमने ये क्रीम बनाई है इसकी एक पतली लेयर इस ब्रेड के ऊपर लगा देनी है और दूसरा ब्रेड स्लाइस इसके ऊपर रख देना है। इस तरीके से हल्का सा दबा दें और इसके कॉर्नर्स चाहें तो इस तरीके से दबा दें। इससे क्या होगा, बिल्कुल rasmalai के शेप जैसा ही दिखेगा। बस जी, ऐसे ही हमें सारे तैयार कर लेने हैं। अगर आप Nalini's Kitchen पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मुझे इंस्टाग्राम पे नलिनीज़ डॉट किचन पे जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। ये देखिए, इस तरह की बेहतरीन एक से एक रेसिपीज़ आपको Nalini's Kitchen में मिलने वाली है। अगर आप इस रेसिपी को बनाते हैं ना, यकीन मानिए आपको बहुत सारे गिफ्ट्स मिलने वाले हैं अपने भाई से। अब क्या करना है, एक अच्छी सी प्लेट लीजिए जिसमें आपको सर्व करना है या बनाना है। मेरे पास ये सुंदर सी डिश रखी हुई थी, इसमें मैं एक एक करके अपनी र-, सारी ब्रेड के ये टुकड़े रखती जाऊंगी। ये देखिए, एक बार में मैं पाँच रख सकती हूँ इसके अंदर। अब इसके ऊपर जो हमने फ्लेवर्ड मिल्क तैयार किया था, इस तरीके से पोर करें। सबसे पहले ऊपर से पोर करें इस तरीके से। पता है, डालते ही एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। और मेरा एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, इसको गर्मा गर्म इसके ऊपर पोर ना करें, थोड़ा रूम टेम्परेचर पे हो जाए तभी डालें। और लुक एट this, ऊपर से वैसे तो कुछ भी सजाने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप में ही इतना माउथ वाटरिंग और ब्यूटीफुल लग रहा है कि मैं क्या बताऊं। अब आती है इसको आपको कट करके दिखाने की बारी। बहुत ही सॉफ्ट है, अंदर तक जूस गया है। ये देखिए, मैंने जैसे इसे कट करा, आप देखिए पूरा अंदर तक गया है। बहुत ही मुलायम, डिलीशियस और मुंह में गल जाने वाली मिठाई है, जो कि सिर्फ बनी है छः मिनट के अंदर। होप कि ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अपना ध्यान रखिएगा। नमस्कार।